दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपको Microsoft Bing पर अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करना है, बहुत ही सिंपल से स्टेप्स में। ठीक है, अभी इस समय INSTAGRAM पर या फिर और जगहों पर बहुत ज़्यादा एआई पिक्चर बनाने का ट्रेंड चल रहा है, तो आपको उसके लिए Microsoft Bing application की ज़रूरत पड़ेगी और उसमें आपको कैसे अकाउंट बनाना है ये बहुत ज़्यादा टफ है। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, उसके बाद समझ जाएंगे किस तरीके से आपको bing अकाउंट बनाना है। ठीक है, तो आइए सबसे पहले हम bing पर अकाउंट बना लेते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या काम करना है, प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है microsoft Microsoft Bing नाम की एप्लीकेशन आपको सर्च करनी है। सर्च करने के बाद आपको ये वाली एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल कर लेनी है। ठीक है, Bing chat with AI and GPT four, इस वाली एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। आने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर चले जाना है। इस पर जाने के बाद आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे स्लाइड डाउन करना है। अब नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा इमेज क्रिएटर का, आपको इस इमेज क्रिएटर के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप एआई इमेज बना सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, आपको अकाउंट बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक, तो अकाउंट बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर नीचे होम के बटन पर आप आ जाना है। होम के बटन पर आने के बाद ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक करना है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको sign in with another account पर क्लिक करना है। क्योंकि मेरी दो आईडी पहले से लॉगिन है इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस तरीके से आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको साइन इन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो है sign in with another account पर आपको क्लिक करना है। अब आपको क्या करना है, आप सोचते होंगे इस पर साइन इन करना है, साइन इन नहीं करना है। आपको नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन आता होगा क्रिएट वन का, तो आपको क्रिएट वन के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास जो भी जीमेल आईडी रहेगी, कोई भी जीमेल आईडी हो, आपकी हो, दोस्त की हो, किसी की भी हो, आपको वो जीमेल आईडी यहाँ पर एंटर कर देनी है। ठीक है, तो मैं यहाँ से जीमेल आईडी एंटर कर लेता हूँ। जीमेल आईडी मैंने एंटर कर ली है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कोई भी एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है अपने हिसाब से। ठीक है, तो यहाँ से मैं पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ, जो भी रहेगा मेरा पासवर्ड।
ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद जो भी आप अकाउंट पर नाम देना चाहते हैं वो यहाँ से आप नाम सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, तो मैं फ़िलहाल के लिए मोहसिन ही रहने देता हूँ, मोहसिन इन्फो। नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद जो भी आपकी कंट्री रहेगी, डेट ऑफ बर्थ रहेगी, तो मैं ऐसे ही डाल देता हूँ जो भी है। ठीक, नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर आपकी इस वाली जीमेल आईडी पर जो आपने एंटर की थी उस वाली जीमेल आईडी पर आपका यहाँ पर एक कोड जाएगा, तो आपको उस जीमेल आईडी को देख लेना है कहाँ पर आई होगी मेल। ठीक है, तो यहाँ पर ये मेल आया है, आप देख पा रहे हैं ये मेल आया है, इस ये कोड आया है पाँच सौ अस्सी आठ सौ छप्पन। तो मैं यहाँ से वो कोड एंटर कर देता हूँ, पाँच सौ अस्सी आठ सौ छप्पन। नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से आप देख पा रहे हैं ये अकाउंट क्रिएट होने वाला है, आप देख पा रहे हैं। थोड़ी देर आपको वेट करना होगा, वर्किंग प्रोग्रेस में है, और आपको यहाँ पर ये पजल आपको जो है सॉल्व करना होगा। तो नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये पजल आपको कैसे करना है, तो जैसे जैसे मैं आपको बताऊं उसी तरीके से आपको इस पजल को सॉल्व करना है। ठीक है, अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पर इस वाले हैंड की जो है फिंगर किस साइड में है, ये ऊपर साइड में टॉप पे है, तो आपको इस जूते का हेड भी आपको टॉप पर करना होगा। ठीक है, इसको सीधा करना होगा, तो यह ये यहाँ पर ये सीधा हो गया है, सबमिट कर देना है। यहाँ पर ये डन हो चुका है। अब आप देख पा रहे हैं वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। इसी तरीके से आप अपनी Microsoft Bing एप्लीकेशन पर अकाउंट बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। उसके बाद आप कोई भी एआई इमेज यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। तो थोड़ी देर वेट करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं मेरी आईडी यहाँ पर लॉगिन हो चुकी है। अब यहाँ पर मर्ज नहीं करना है, जो भी आपके पास ऑप्शन आए तो आपको यहाँ पर बैक जाना है। बैक जाने के बाद फिर से आपको एप्लीकेशन के अंदर जाना है, नीचे ऐप इमेज क्रिएटर वाले ऑप्शन पर चले जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आप अब उसके बाद कोई भी फ़ोटो यहाँ से आप आराम से बना सकते हैं अपने दोस्तों का, या फिर अपना जो भी फ़ोटो रहेगा वो यहाँ से आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अब आपका bing अकाउंट बनकर तैयार है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे bing पर अकाउंट कैसे बनाना है। अगर आपको ये समझ में आ जाए तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें।